आर्टिकल 14 में वैसे हम इसका यूज़ ऑलरेडी कर चुके हैं, प्रूफ अप कर रहे हैं कि अपर इंटेग्रल हमेशा लोअर इंटेग्रल से बड़ा होता है। ठीक है, पी वन पी टू दो पार्टीशनिंग ले ली हमने, पी स्टार उनकी रिफाइनमेंट ले ली। ये रिजल्ट हमने पीछे अभी प्रूफ किया है कि रिफाइनमेंट का लोअर सम हमेशा पार्टीशनिंग के लोअर सम से बड़ा होता है। यहाँ पर पी टू कर लीजिए, याद रखना एल के टाइम पे लोअर, लोअर सम के टाइम पे पी वन लेना है, अपर सम के टाइम पे पी टू लेना है। ठीक है, अब हमें पता है इन, इन चारों को कंबाइन हम कर सकते हैं इस तरह से। So L P one F is less than equals to U P two F alpha. P two को फिक्स रखना है, इसको फिक्स रखना है, इसको वेरी करवा के एल यू बी ले लेना है। ये सेम प्रूफ आपने पढ़े हुए हैं, मैं आपको क्विकली बस बता रही हूँ थोड़ा बहुत। ठीक है, तो इसका जब एल यू बी ले लिया, मतलब इसको वेरी करवा के इसका लीस्ट अपर बाउंड ले लिया, तो लीस्ट अपर बाउंड ऑफ इसका पता ही आपको डेफिनेशन होती है लोअर इंटेग्रल की। फिर आप इस क्वांटिटी को ऐसी रहने दो, अब इस पर वेरिएशन ले लो, इस पर वेरिएशन लेके पी टू की जी एल बी ले लो, जब जी एल बी ले लोगे तो अपर इंटेग्रल आ जाएगा, हेंस आपका प्रूफ हो जाएगा रिजल्ट। ठीक है, आर्टिकल 15 में प्रूफ करना है कि अगर एफ कॉन्टीन्यूस फंक्शन है तो Riemann Stieltjes इंटेग्रेबल होगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। अब साइलेंट कोई भी नंबर ले लो, कोई भी नंबर के कॉरस्पॉन्डिंग फिर ईटा चूज़ कर लो, मतलब ये दोनों नंबर हम अपनी मर्जी से ले रहे हैं। अब सारे नंबर कोई भी गिवन होगा उसके कॉरस्पॉन्डिंग तुमने ईटा खुद चूज़ करना है। ईटा पॉजिटिव होना चाहिए और इस तरह होना चाहिए कि alpha B minus alpha A के साथ ईटा को जो मल्टीप्लाई करो तो वो एप्सिलॉन से लेस रहना चाहिए। बेसिकली ये चीज़ तुम्हें याद रखनी है। एफ कॉन्टीन्यूस है क्लोज इंटरवल पर, मैंने आपको पिछले सेमेस्टर में बताया था जब भी कोई फंक्शन क्लोज इंटरवल पर कॉन्टीन्यूस होता है तो वो यूनिफॉर्मली कॉन्टीन्यूस भी होता है। इट मीन्स फंक्शन एफ आपका यूनिफॉर्मली कॉन्टीन्यूस हो गया इंटरवल ए बी पर। तो यूनिफॉर्मली कॉन्टीन्यूस की डेफिनेशन लगा दी कि फॉर गिवन एप्सिलॉन, अब एप्सिलॉन की वैल्यू यहाँ पर हम पर्टिकुलरली ईटा ले रहे हैं। For given epsilon greater than zero there exist delta greater than zero such that f x minus f t less than epsilon आता है ना वैसे, लेकिन एप्सिलॉन की वैल्यू हमने क्या ली रखी है यहाँ पर eta. Where x belongs to A B, t belongs to A B and x और टी का डिफरेंस ले रहे हैं हम डेल्टा से less. This is actually the definition of uniformly continuous function. Here we are taking particularly epsilon is equals to eta. P कोई पार्टीशनिंग ले ली, पार्टीशनिंग इस तरह से ले रखी है कि उनके सब इंटरवल्स की जो लेंथ है वो डेल्टा से कम होनी चाहिए। मिनिमम और मैक्सिमम का डिफरेंस कहते हैं ईटा से कम होगा। क्यों ईटा से कम होगा? क्योंकि सब इंटरवल्स की लेंथ डेल्टा से कम है। जब ये पार्टीशनिंग ले रखी है तो ये सब इंटरवल्स जो हैं ये सभी डेल्टा से छोटे हैं। मान लो ये वाला सब इंटरवल है एक्स आई माइनस वन से लेके एक्स आई, ये भी डेल्टा से छोटा है। तो इस अगर ये इंटरवल डेल्टा से छोटा है तो इसमें जब दो, तुम दो पॉइंट्स कोई भी चूज़ करोगे उनका डिफरेंस भी डेल्टा से छोटा आएगा। तो by definition of uniformly continuous function जो भी आपने लगाई है, इनकी जो इमेजेस आएंगी, जो मैक्सिमम और मिनिमम का डिफरेंस आएगा वो एप्सिलॉन से स्मॉल आएगा, बट एप्सिलॉन तो ईटा है। इट मीन्स मैक्सिमम और मिनिमम का difference is less than equals to eta. U P F L P F का डिफरेंस लो, डेफिनेशन पुट करके इतना आ गया, ये चीज़ तो ईटा से लेस है।
और आपको पता है डेल्टा अल्फ़ा ए का समेशन जब हम खोलते हैं तो हमारे पास alpha B minus alpha A बनता है। स्टार्टिंग वाली वीडियोस में मैंने ये समेशन को खोला था और मैंने बताया था इतना बन रहा है। अब आपने ईटा चूज़ किया था इस तरह से such that this is less than epsilon. So U P F alpha minus L P F alpha less than epsilon आ गया। Riemann कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, इट मीन्स आपका फंक्शन Riemann Stieltjes इंटीग्रेबल हो गया, ठीक है, ऑन इंटरवल ए बी।